हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल टेक सोल्यूशन किंग में। आज हम बात करने जा रहे हैं B S N L F T T H, Jio fibre और एयरटेल फाइबर नेट में जो FIBER CABLES यूज़ होती हैं उनके अंदर डाटा TRANSFER कैसे होता है। क्योंकि जो वही उसके अंदर जो है कोई भी कॉपर वायर नहीं होता, उसके अंदर जो है फाइबर कोर होती है जो कि ग्लास की बनी होती है। तो उसके अंदर जो है लाइट ट्रेवल करती है, लाइट मीन्स अपना प्रकाश, रोशनी उसके अंदर ट्रेवल करती है जो कि लेज़र बीम के थ्रू छोड़ी जाती है। तो उसके थ्रू जो है डाटा कैसे TRANSFER होता है भाई, ये आज हम पता करेंगे इस वीडियो में और देखते हैं कि कैसे वो करता है काम। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग जो जान लेते हैं इसका सिद्धांत और प्रिंसिपल क्या है, वो किस प्रिंसिपल पे जो है ये डाटा ट्रांसमिशन होता है एक FIBER OPTIC कोर के अंदर। तो उसमें जो है टोटल internal REFLECTION होता है। जैसे कि यहाँ पे एक देख सकते हैं, यहाँ पे एक ट्यूब है जिसके अंदर की आप जो है जो लेज़र बीम जो है आ रही है और यहाँ पे टकरा के फिर यहाँ जा रही है, फिर यहाँ पे टकरा के यहाँ जा रही है, तो उसको बोलते हैं जिगजैग मैकेनिज्म जो कि यहाँ पे चल रहा है। ऐसे ही ऐसे करते करते ये जो है एंड पॉइंट तक जाती है और इसके अंदर प्रकाश का लॉस बिल्कुल भी नहीं होता है। जो प्रकाश भेजा जाएगा वही प्रकाश जो है एंड में पहुँचेगा। ठीक है, तो इसको अपन थोड़ा और अच्छे से समझ लेते हैं कि ये है क्या चीज़। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक रोशनी यहाँ पे टकरा के एक मिरर में या फिर ग्लास बोल सकते हैं, इसमें टकरा के यहाँ से वापस टकरा के जा रही है, तो इसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड बीम। और यहाँ पे एक जो है रिफ्रैक्टेड बीम है जो कि इसके पास थ्रू ग्लास हो रही है। तो ये आपकी एक इसका एग्जाम्पल है समझने के लिए। ऐसे ही यहाँ पे आप टॉप व्यू में देख सकते हैं, यहाँ पे जो है एक रेज आ रही है और यहाँ से टकरा के वापस जा रही है, फिर ऐसे यहाँ से टकरा के वापस जाएगी, फिर ऐसे जाएगी। तो ये इसके अंदर जो है बेसिकली होता है। ये एक आपकी FIBER OPTICAL CABLE है जिसके अंदर ये कोर होती है। तो कोर की आपका ये डायग्राम दिखा रहे हैं। तो ultra pure glass silicon dioxide का जो है आपका बना हुआ होता है, अंदर का सरफेस पूरा ग्लास का होता है और उसके बाहर जो है एक क्लैडिंग होती है जो कि आपको रिफ्लेक्शन को अच्छे से बचा के रखती है और आपका जो है लॉस नहीं होने देती है। इसका होता है low index of refracted than core. यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है बीम ऐसे ऐसे ट्रेवल करती है इसके अंदर, FIBER CABLE के अंदर। ठीक है, ये ग्लास कोर है और ये क्लेडिंग है। तो हम आपको बता देते हैं एक टैटेड केबल जो है डली हुई है, FIBER OPTIC CABLE जो कि समुद्र के अंदर डली हुई है, जिसमें कि डाटा ट्रांसमिशन होता है काफ़ी स्पीड में, जो कि यूनाइटेड स्टेट से लेके आपकी यूरोप की यहाँ पे गई है अटलांटिक ओशन में। तो आपको दिखा देते हैं वो कहाँ से गई है, न्यू जर्सी से आपके यहाँ पे वाइट माउंट और पेंचमार्क्स फ्रांस में और यूनाइटेड किंगडम में ये केबल गई हुई है, जिसमें कि डाटा ट्रांसमिशन होता है FIBER OPTIC के थ्रू। तो इसके हम इसको आपको डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं कि ये केबल है किस प्रकार की। तो यहाँ पे देख सकते हैं टाटेड केबल का यहाँ पे डायग्राम शो किया गया है, जिसमें कि आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं ये जो OPTICAL CABLES फाइबर है इसके अंदर सिक्स OPTICAL CABLE FIBERS हैं जो कि इसके अंदर है। और ये स्टील वायर जो आपको एक सपोर्टेड स्टील वायर है जो कि आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, क्योंकि अगर पानी के अंदर जो है ये केबल रहती है तो इसमें इसकी मूवेबिलिटी के लिए और इसकी प्रोटेक्शन के लिए ये जो है FIBER OPTIC CABLES के साथ जो ये स्टील वायर और इस स्टील स्ट्रैंड्स डाली जाती हैं जो कि आपको सपोर्ट और मजबूती प्रोवाइड करती हैं आपकी केबल को।
और ये देख सकते हैं आप one two three four five six, ये जो है इसके अंदर fiber optic cables दी गई हुई हैं जो कि आपके यूज़ में आती हैं। और ये सेंटर में स्टील वायर दिया है, ये इलास्टोमर, बीच में ये कॉपर सिलेंडर है। इसके अंदर काफ़ी अच्छी मजबूत और प्रोटेक्टिव बनाते हैं, तो क्योंकि वही पानी के अंदर शार्क वगैरह मछली होती है वो उसको ना काट सकें, इसलिए इसके अंदर ये इतनी सारी शील्डिंग होती है अंदर ही अंदर स्ट्रैंड्स की। और इसका डायमीटर दे रखा है। तो अब आ जाते हैं कि आपका जो डाटा है वो कैसे ट्रांसफ़र होता है एक रोशनी के थ्रू, लाइट के थ्रू। तो यहाँ पे आपको दिखा देते हैं, यहाँ पे एक समझ लीजिए, यहाँ पे एक डायोड है। डायोड मीन्स बोल सकते हैं एक, एक बल्ब है जो कि छोटा सा एलईडी बल्ब है जो कि आपको लाइट को जो है ट्रांसमिट कर रहा है। तो यहाँ पे होगा ये, जैसे कि आपको दिख रही होगी एक लाइट जल रही है फिर बुझ रही है, फिर जल रही है फिर बुझ रही है, फिर जल रही है फिर बुझ रही है। तो ये ही मैकेनिज्म है आपका पल्स मोड मॉड्यूलेशन का। तो इसमें क्या होता है कि जैसे ही आपका जो डायोड है वो ऑन होगा तो एक लेज़र भेजेगा, एक लाइट भेजी उसने, फिर ऑफ हुआ, फिर भेजी लाइट, फिर ऑफ हुआ, फिर भेजी लाइट। तो यहाँ पे जब उसने लाइट भेजी तो इसका मतलब है बाइनरी कोड में वन, जब उसने लाइट नहीं भेजी तो उसका मतलब है ज़ीरो। तो यहाँ पे क्या क्या कोड बना, one zero one zero one. तो यहाँ पे एक कोड बन गया। तो फिर ये कोड बन गया और इस कोड को जो है बाइनरी कोड बोलते हैं, एनालॉग कोड, जो कि आपका सॉफ्टवेयर रीड करता है, फिर उसको रीड करके आपका जो है सामने प्रेजेंट करता है कि वो आपका टेक्स्ट है या मैसेज है या फिर वीडियो है, कुछ भी हो सकता है वो कोड, ठीक है ना। अब जैसे कि किसी ने हाई भेजा तो वो एक छोटा सा प्रकाश भेजेगा और वहाँ पे जाके अपनी एंड पॉइंट में कस्टमर के घर पे जाके वो कन्वर्ट हो जाएगा। आपने जैसे व्हाट्सअप चलाया तो वैसे व्हाट्सअप के एल्गोरिथम से चेंज होके आपकी तरफ आ जाएगा वन। तो ऐसे इसके अंदर जो है ट्रांसमिट होता है डाटा। यहाँ पर मतलब जो डायोड है वो continuously on off on off on off on off होता रहता है, वो ऐसे ही डाटा ट्रांसमिट करता है। इसको आपको और अच्छे से मैं सब समझाऊंगा आगे, चलिए फिर देखते हैं कैसे। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मैंने कट बिल्कुल ही हटा दिया है, मीन्स यहाँ पे ये one zero one zero one zero का मैकेनिज्म यहाँ पे फॉलो कर रहा है। तो ऐसे ही इसमें जो है डाटा ट्रांसमिट होता है। ये आपका एनालॉग वॉइस सिग्नल। तो जैसे कि यहाँ पे है four digit encoding and sixteen level of loudness, तो इसको भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ क्या है ये चीज़। जैसे कि यहाँ पे जो है टेन ट्वेल्व फोर्टीन फिफ्टीन, वही सेम मैंने बताया आपको। यहाँ पे, यहाँ पे प्रकाश किया है जैसे कि तो one zero one zero one zero one, तो यहाँ पे एक कोड बन चुका है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ वो क्या कोड बना है। यहाँ पे वन ज़ीरो वन जो है यहाँ पे कोड बन गया है। फिर इसका मतलब कुछ होगा, इसका मतलब कुछ होगा जो कि आपका सॉफ्टवेयर डिटेक्ट करेगा। देखिए यहाँ पे कोड बन गया ना वन ज़ीरो वन, यहाँ पे देखो कोड बनी है one one zero zero one one zero zero one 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 zero zero one. तो ऐसे ही इसके अंदर डाटा ट्रांसमिट होता है और एंड पॉइंट पे जाके आपको ये सिग्नल मिलता है। और इसमें बहुत लेज़र में जो है बहुत ही तेज़ी से जो है डाटा ट्रांसमिट होता है, सट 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 सट। तो वो उसको भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि वो होता कैसे है। जैसे कि यहाँ पे एक पूरा एक, एक बड़ा सा कोड बन गया है, तो इस कोड को जो है एंड पॉइंट पे जब जो डिटेक्ट करेगा तो उसका मतलब कुछ ना कुछ निकल के आ जाएगा और आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये चीज़ है क्या और क्या नहीं है। तो आपको और अच्छे से समझाता हूँ मैं। जैसे कि अब जैसे कि यहाँ पे एक fiber optic cable है और यहाँ पे जो है एक समझ लीजिए डायोड लगाया, उसने आपका लाइट जलाया वन, तो वन गया तो वन पे क्या हुआ, जैसे ये वन गया तो क्या है डायोड जला, जीरो पे आएगा तो डायोड बुझ जाएगा, फिर वन जाएगा, जैसे कि वन लिखा है तो फिर डायोड जल जाएगा, फिर जीरो जाएगा तो डायोड बंद हो जाएगा। तो इसमें ऐसा, इसमें ऐसा सिस्टम होता है, ठीक है। तो आप समझ रहे हो ना कि इसके अंदर क्या है। जैसे ही वन गया तो आपका डायोड जला, अभी ज़ीरो है, जैसे ही वन जाएगा तो जल जाएगा, ज़ीरो जाएगा तो नहीं जाएगा। तो ये जो है इसमें मैकेनिज्म चलता है। तो ये जो आपकी कोडिंग इसमें ऐसे जाती है, ठीक है ना, आप समझ गए, ठीक है। जैसे कि आपकी ये लेज़र बीम थी ना, यहाँ पे लेज़र बीम आई, ऐसे ज़िगज़ैग वे में ऐसी चलते रहती हूँ और वो आपका डाटा इसके अंदर ट्रैवल होता रहता है। जैसे यहाँ पे वन टू थ्री फोर ऐसे आपका डाटा ट्रैवल होता है। ये आपकी fiber optic cable है जो कि आपके समुद्र के अंदर होती है। ये आपकी स्टील प्रोटेक्टिंग, ऐसी देखो कितनी सारी कवरिंग है, कितनी सारी लेयर में जाके आपकी यहाँ पे ये, ये दिख रही है, मीन्स बहुत प्रोटेक्शन से आपको चलना पड़ता है। ये आपकी प्रोटेक्टिव शीट है, क्लेडिंग एंड कोर, ठीक है ना। अब यहाँ पे आपको दिखा देते हैं, ये देखिए जिगजैग मैकेनिज्म में जा रही है ना यहाँ पे लाइट, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा है लाइट की, और यहाँ देखिए इंटेंसिटी धीरे धीरे कम हो रही है, मीन्स वीक दिख रही है fiber optic cable के अंदर। तो ये वीक भी होती है अंदर, तो इसको जो है कैसे आप इसको बढ़ाएंगे, तो उसके लिए जैसे कि यहाँ पे देखिए, उसके लिए यहाँ पे जो है रिपीटर का इस्तेमाल किया गया है। जैसे कि यहाँ पे आपकी वीक हो गई है, पूरी सिग्नल वीक हो गई है, जैसे ही रिपीटर में आया तो रिपीटर में क्या है, उसने सिग्नल को जो है एनालॉग फॉर्म में कन्वर्ट किया। एनालॉग फॉर्म में मीन्स इसको जो है उसने रीड किया और उसने रीड करके इसको वन जीरो वन जीरो जो भी कोड आए हैं उसको उसने रीड करके उस कोड में बना लिया। फिर उन कोड को इसने क्या किया, दोबारा से लेज़र बीम के थ्रू उसको दोबारा से उसी fiber optic में भेज दिया। तो यहाँ पे क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिज्म हुआ, बाइनरी कंप्यूटर मैकेनिज्म हुआ, और फिर उसने दोबारा से जो है लेज़र फॉर्म में उसको ट्रैवल करवा दिया उसके अंदर फाइबर बीम के अंदर। तो जो बीम है फाइबर की वो दोबारा से इसके अंदर ट्रैवल होने लगेगी और एक अच्छी इंटेंसिटी के साथ, और आपका लॉस नहीं होगा बिल्कुल भी। ऐसे ही एक काम अपना एम्पलीफायर करते हैं। तो एम्पलीफायर में क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे बिल्कुल लॉस आ रहा है, बिल्कुल ही वीक हो गया है सिग्नल, तो यहाँ पे एम्पलीफायर क्या करता है, इसमें डायरेक्ट एम्पलीफायर करता है। वो यहाँ पे कोई भी कंप्यूटर एनालॉग सिस्टम में कन्वर्ट नहीं करता, कोई भी बाइनरी कोड नहीं करता, वो डायरेक्ट जो है इस बीम को लेगा और इस बीम को एम्पलीफाई कर देगा और वो दोबारा से जो है आपकी fiber optic में ट्रैवल करने लग जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं वर्ल्ड मैप, तो वर्ल्ड मैप में जो है आपको यूनाइटेड किंगडम से आपका यूरोप कनेक्ट है, यूरोप से ही आपका इंडिया कनेक्ट है और यहीं से आप देख सकते हैं पूरी केबल जो है यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ, ये सारा का सारा नेटवर्क जो है Fiber Optic से है। और Fiber Optic नेटवर्क बहुत फास्टेड है, सैटेलाइट तो कहीं भी नहीं लगती है, सैटेलाइट से आप बिल्कुल भी डाटा ट्रांसमिट नहीं कर सकते बिना Fiber Optic के। Fiber Optic बहुत ही फास्ट इंटरनेट कम्युनिकेशन देती है आपको। देख सकते हैं इंडिया भी जो है सारे कंट्रीज से जो है कनेक्टेड है यहाँ के थ्रू और यहाँ से, तो इसमें आपको एक्सप्लेन कर दिया है मैंने। देख सकते हैं यहाँ पे ये फाइबर्स लाइन जा रही है, कितनी सारी Fiber Optic cable जो है अंडरग्राउंड डली हुई है और कुछ जो है अपनी अंडर सी डली हुई है। देख सकते हैं आप, ये वो आपकी आपकी Fiber Optic cables, ये रोशनी इसमें से निकल रही है। तो यहाँ पे आपको एग्जाम्पल बता देता हूँ, जैसे कि ये जो दिख रहा है ना, ये ये कोर है और ये दिख रहा है, ये क्या है आपके फोटॉन से बोल सकते हैं आप इनको, लाइट के फोटॉन्स हैं ये, तो जो कि इसके अंदर ट्रैवल कर रहे हैं। और कुछ जो है इसमें टकरा टकरा के रिपेल भी हो जाते हैं, इधर उधर भी चले जाते हैं, तो इनको बोलते हैं मिनिमल लॉस, ठीक है ना, जो कि फिर बाद में प्रोटेक्टिव दोबारा से रिपेयर किया जाता है। तो आपको दिखाते हैं कि इसको है क्या ये चीज़, जैसे कि आपको दिखाएंगे कि ये कोर के अंदर जो है ट्रैवल कर रहे हैं, इस पूरी ही कोर है, ये अपनी सेंटर कोर है जिसके अंदर से जाना चाहिए डाटा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक चीज़ दिखाते हैं, यहाँ पे जो फोटॉन्स हैं, जैसे कि यहाँ पे क्या है, एक दूसरे से टकरा रहे हैं, ये एक दूसरे से टकरा के क्या कर रहे हैं, ये सिग्नल को ड्रॉप कर रहे हैं और लॉस कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। अगर आप एक लाइन में आपने जो है बीस हज़ार कनेक्शन दे रखे हैं एक लाइन पे, एक ही लाइन पे आपके बीस हज़ार कनेक्शन चल रहे हैं, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक रहेगा। तो ज़्यादा ट्रैफिक रहेगा तो ये जो उसके अंदर ये फोटोन से बहुत जल्दी जल्दी ट्रैवल होंगे, बहुत जल्दी जल्दी इनको जल्दी जल्दी इसी इसमें जा रहे हैं ना, जैसे कि बहुत जल्दी जल्दी ट्रैवल होंगे, तो इनको जो है कैसे आप कवर कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो है टकरा रहे हैं एक दूसरों से, एक दूसरे से टकराए, तो इनको कवर करने के लिए इनको जो है क्या करेंगे, या तो आप दूसरी लाइन पे इसको ट्रैफिक कम करेंगे, या तो फिर इसका जो है डायमीटर जो है बड़ा वाला लेंगे, फाइबर का जो है डायमीटर, जो बड़ी डायमीटर वाली FIBER CABLE होगी वो लेंगे, जिसमें कि आपका जो डाटा है आराम से ट्रैवल हो जाएगा और ये एक दूसरे में नहीं टकराएंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक फाइबर ट्यूब ले रखी है, तो यहाँ पे क्या है सीधा कर रखा है। अगर बिल्कुल ये सीधा ट्रैक रहेगा ना तो, तो जो सिग्नल है वो बहुत ही स्पीड में जाएंगे, बहुत ज़्यादा स्पीड में जाएंगे और एक दूसरे में टकराने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो इसलिए यहाँ पे क्या किया गया है, यहाँ पे थोड़ी सी बैंड कर दी गई है। तो यहाँ पे ये रेड रेड दिख रहे हैं ना, तो इनकी स्पीड जो है थोड़ी कम हो गई है। तो मीन्स जो आपकी सिग्नल की स्पीड कम हो गई है, तो सब जितने भी पीछे वाले सिग्नल देंगे वो आराम आराम से यहाँ पे घूम के जाएंगे, मद्दी स्पीड ऑटोमेटिक हो जाएगी और वो जो है धीरे से जैसे जाएंगे। जैसे आप रोड पे रहते हैं तो रोड पे आप जब मोड़ आती है तो मद्दी कर लेते हैं ना स्पीड, वरना आप टकरा के गिर जाएंगे। तो वैसे ही यहाँ पे जो है सारे के सारे जो है मद्दे हो जाते हैं और फिर आराम से ट्रैवल करते हैं। अगर बिल्कुल स्पीड हाईवे रहेगा, बिल्कुल स्ट्रेट रहेगा, तो सब लोग जो है तेज़ चलेंगे और चांसेस रहेगा बाई चांस जो है टकराने का और आपका डाटा लॉस होने का। इसलिए थोड़ा सा इसे मोड़ते हैं और इससे आपका डीबीएम थोड़ा कम हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जंक्शन बनी हुई है एक दो तीन, तो यहाँ पे ऐसे जा रहे हैं सट सट सट, देखिए जा रहे हैं, ये होता है आपका।
ठीक है ना। ये जो है डायोड है जो कि आपको डाटा ट्रांसमिट करते हैं इसके अंदर। तो बस इतना ही मुझे आपको बताना था कि इसके अंदर कैसे आपका जो है डाटा ट्रांसमिशन होता है। बहुत ही ईजी तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, इतना एक्सप्लेन कोई ईजी तरीके से नहीं करेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए मेरे चैनल को और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video. Thank you.